जुंगर्पुर्जिले की साइबर थाना पोलिस ने ऑनलाइन ठगी करने वाले एक शातर ठग को गिरफतार किया है आरोपी ने 9,70,000 रुपे की ठगी की वारदात को अंजवाम दिया था आरोपी गुजरात के में साणा करेने वाला है फिलाल पोलिस आरोपी से पूशताच कर रही है साइबर थाना दिकारी सुनील कुमार ने बताये कि 27 मार्च को दिलीप में इगवाल पुत्र धुलेश्वर में इगवाल निवासी खुदरडा ने रिपोर्ट दर्च करवाई थी रिपोर्ट में बताया गया कि 20 फरवरी को उसके पास एक कॉल आया कि आप अपना डिमेट काता खुलबा कर ओनलाइन ट्रेडिंग टिप कारे करो और जिसमें काफी अधिक मुनाफ़ा कमा सकते हो जिस पर डिमेट अकाउंट खुलबा कर कॉल करने वाली वेक्टी के साथ में काम करने लगा उस वेक्टी ने ट्रेड खरीदने के नाम पर अलग-अलग अकाउंट में 9,70,000 रुपे ट्रांसफर करवाई इसके बाद मुनाफ़े की बात करने पर वो उसे जूटी दिलासा देता रहा बार-बार पूछने पर उसने फोन स्वीच ओफ कर दिया जिसके बाद उसे ठागी का एहसास हुआ उसने साइब रथारे में शुकायत दर्च करवाई जिस पर करवाई करते हुए पुलिस ते आरोपी को क्या गिरखता है जम अगरवाई उसके बारे से उपेदे दिये फिर पांच हजार जम अगरवाई उसके साड़े पांच हजार दे दिये उसको फसा फसा के उससे पुल मिलाकर नौला सब्तर हजार की उसके साथ ठगी होई बार्मेर शहर में इंदिनों बदमाशों के होसले बुलंद होते जा रहे हैं देराथ बुलारों में सवार होकर युवती के साथ आए बदमाश ने बुलारों कैमपर गाड़ी से एक युवक पर जानलेवा हमला कर गंभी रुप से घाल कर दिया और उसके बाद घायल युवक पर